तुमसे दूर होने की खता मैं कैसे कर सकता हूं, लेकिन वक्त और हालात ने मुझको कहां से कहां पहुंचा दिया। तो वक्त और हालात बहुत सारे सियासी फैसले को लेने के लिए किसी भी नेता को मजबूर कर देता है। तो क्या नीतीश कुमार उसी वक्त और हालात के मारे हुए हैं? ये जो बार बार पाला बदल की बात होती है, ये उनकी रणनीति है या मजबूरी है? आज इस प्रोग्राम में हम इसी पर चर्चा करेंगे। आप देखना शुरू कर चुके हैं Capital TV Bihar, मैं आपके साथ Saroj Singh. जब से मुलाकात हुई है तेजस्वी यादव से, लगातार चर्चा है कि आज, कल, परसों बरसात के बाद, भादों के बाद पाला बदल तय है। तो आखिर क्यों होती है ये चर्चा? कल भी मैंने आपको कहा था कि बार बार ये चर्चा शुरू हो जाती है, आखिर ऐसा क्यों है? क्या ये नीतीश कुमार के स्ट्रेटजी का पार्ट है या उनको मजबूरी है इस तरह की चीजों को करना? कुछ उदाहरण से समझने की आज इस प्रोग्राम में हम ठंडे दिमाग से कोशिश करते हैं। आपके पास भी डेटा होगा, आप भी समझने की कोशिश करिए कि आखिर नीतीश कुमार ऐसा करते क्यों हैं। दो तीन बातों को समझने की जरूरत है। क्या नीतीश कुमार की बातों को नरेंद्र मोदी नहीं मान रहे हैं? क्या जो वैचारिक मतभेद है उसका दायरा बढ़ता जा रहा है, या फिर जो चुनावी राजनीति है वो मुफीद नहीं है बीजेपी के साथ नीतीश कुमार की? इन तीन मापदंड पर नीतीश कुमार और बीजेपी के रिश्तों को कसौटी पर कसने की जरूरत है। विशेष राज्य का दर्जा नहीं हो पाया, विशेष पैकेज मिला, और उससे पहले की जो मांग थी कि विधानसभा भंग करके चुनाव करा दीजिए, वो नहीं हुआ। जातीय जनगणना, बढ़ा हुआ आरक्षण, क्रीमी लेयर, ये कुछ ऐसे इशू हैं जिस पर नीतीश कुमार और नरेंद्र मोदी, अमित शाह की राय अलग-अलग है। ये वेल फैक्ट है, आप भी जान रहे हैं, हम भी जान रहे हैं। मतलब एक सुर में दोनों इन मुद्दों पर नहीं बात कर रहे हैं, तो स्वाभाविक है दूरियां तो बढ़ेगी बढ़ेगी। अब बात करिए एक डर की, एक आशंका की। जिस पार्टी को नीतीश कुमार ने खून पसीने से सींचा है, जनता दल यूनाइटेड को, अगर कोई उस पार्टी को तोड़ने की या कमजोर करने की कोशिश करेगा तो फिर नीतीश कुमार चुप कैसे बैठ सकते हैं? बार बार कहा जाता है कि सांसदों पर नजर है बीजेपी की, अगर लाइन क्रॉस हुआ तो बीजेपी भी लाइन क्रॉस कर देगी, दिल्ली खाली हो जाएगा।
तो नीतीश कुमार को भी इसका इलम है, वो भी समझ रहे हैं कि पार्टी को कमजोर करने की भी कोशिश हो रही है साथ-साथ। अब आइए चुनावी राजनीति पर, जो सबसे अहम है। विचारधारा की भी बात कर लीजिए पहले, बटेंगे तो कटेंगे। ये जो एग्रेसिव हिंदुत्व का जो एक नया दौर चला है लोकसभा चुनाव के बाद बीजेपी के तरफ से, ये नीतीश कुमार को सूट नहीं कर रहा है, क्योंकि जो आबादी है मुसलमानों की, मॉडरेट मुसलमानों की, जो नीतीश कुमार को पसंद करते हैं, उनको वोट देते हैं, वो नाराज है कि ये क्या भाषा बोल रहे हैं बीजेपी के लोग, आप उनके साथ क्यों हैं। अब बात करिए जो सबसे बड़ा कारण है, चुनावी कारण। आखिर बीजेपी को छोड़कर राष्ट्रीय जनता दल की तरफ क्यों मुखातिब होना चाहते हैं नीतीश कुमार 25 के विधानसभा चुनाव में? याद करिए साल 2015 का चुनाव, नीतीश कुमार ने लड़ा लालू प्रसाद के साथ, तेजस्वी यादव के साथ। नतीजा क्या आया? 243 सीटों में 71 सीटें जनता दल यूनाइटेड जीती, 71 सीट। जो वोट परसेंटेज था वो लगभग 30% था। 71 सीटें, 30% का वोट बैंक, बड़ी उपलब्धि थी जनता दल यूनाइटेड के लिए। बहुत सारी बातें हुई, पूरा केंद्र सरकार लगा हुआ, एनडीए लगी हुई, लेकिन इसके बावजूद 71 सीटें जीत के जनता दल यूनाइटेड आई दूसरे पंद्रह के चुनाव में। अब आइए 2020, जिसमें बीजेपी के साथ चुनाव लड़े नीतीश कुमार, सीटों की संख्या घट गई, लगभग आधी हो गई, सीटें आई 43, 243 में केवल 43 सीट, वोट परसेंटेज लगभग 18 फीसदी, मतलब आधा आधा का मामला हो गया। आप 15 में चुनाव लड़ते हैं आरजेडी के साथ, आप 71 सीटें जीत कर आते हैं, वोट परसेंटेज 30%। 20 में चुनाव लड़ते हैं बीजेपी के साथ, वोट परसेंटेज घटता है, सीटें घटती है, सीट आती है 43 और वोट परसेंटेज हो जाता है 18। तो इसको तो नीतीश कुमार जैसे चतुर खिलाड़ी देख ही रहे हैं, समझ भी रहे हैं कि फायदा क्या किस में है, पार्टी किस में बचेगी, सीटें किस में बढ़ेगी और मुख्यमंत्री की कुर्सी को आसानी से किस में मिलेगी। देखिए, अगर आरजेडी के साथ तालमेल होता है तो जो एक नंबर की कुर्सी है उसमें कोई दिक्कत है नहीं। दूसरी बात आइए, जो सीट लड़ने वाला जो अभी विवाद चल रहा है, इस पर अलग से भी हम खबर बनाएंगे। जितनी सीटें मांग रहे हैं नीतीश कुमार, उतनी सीटें देने के लिए भाजपा तैयार नहीं है। 120 से कम सीटें नीतीश कुमार नहीं लड़ना चाहते हैं। भाजपा का ऑफर 100-100 का है, 43 सीटें सहयोगी दलों के लिए।
एक दूत मिले थे, दिल्ली के दूत नीतीश कुमार से, इसी प्रस्ताव को लेकर खारिज कर दिया नीतीश कुमार ने कि विधानसभा सीट चुनाव में तो सीट हम बांटेंगे, आप क्यों बांट रहे हैं? और ये सौ का सवाल कहां पैदा होता है? 120 सीट मिनिमम है जिस पर जनता दल यूनाइटेड लड़ेगी, बाकी की 123 सीटों पर आप लड़िए, आपके सहयोगी दल लड़े, मेरा गठबंधन आपके साथ है। चिराग पासवान को, उपेंद्र कुशवाहा को, जीतन राम मांझी को आप कितनी सीटें देंगे ये आप समझिए। 120 सीट पर तो हम लड़ेंगे लड़ेंगे। तो ये मामला सीट पर फंसता हुआ उस समय नजर आया। आरजेडी के साथ चुनाव लड़ने में ये समस्या नहीं है। एक नंबर की पार्टी बनानी है अगर जनता दल यूनाइटेड को, तो 120 125 सीटों पर जनता दल यूनाइटेड को लड़ना ही पड़ेगा, वरना तालमेल संभव नहीं है। और जो दिल में है नीतीश कुमार के कि ये उनका अंतिम चुनाव है, तो क्यों नहीं शानदार तरीके से उसकी विदाई ली जाए। जनता दल यूनाइटेड जिस पार्टी को उन्होंने सींचा है उसको एक नंबर की पार्टी बिहार में बना के वो छोड़े, इसको मुख्यमंत्री के कुर्सी पर पहुंचे वहां से छोड़े वो। ये होगी शानदार विदाई नीतीश कुमार की। चुनाव में इस मुद्दे को वो उठाएंगे भी कि आप हमारी विदाई कैसे करना चाहते हैं, बिहार के लिए जो उन्होंने किया उसका क्या मेहनताना इस अंतिम चुनाव में आप उसको देने जा रहे हैं। ये सारे मुद्दे उठेंगे, लेकिन बीजेपी के साथ गठबंधन में ये चीज़ों पर प्रतिबंध है, नियंत्रण लग जाएगा। उतनी सीटें बीजेपी देने की स्थिति में नहीं है। तो स्वाभाविक है एक झुकाव जो है वो जा रहा है आरजेडी की तरफ। हम जब कहते हैं कि ये रणनीति है या मजबूरी है, तो कहिए कि ये कॉकटेल है। ये रणनीति और मजबूरी दोनों का एक कॉकटेल है जो नीतीश कुमार थोड़ा झुके हुए दिख रहे हैं अब आज के तारीख में आरजेडी की तरफ। सचिवालय की वो मुलाकात यूं ही नहीं हो गई, इसके पीछे की पृष्ठभूमि है, इसके पीछे के आंकड़े हैं, डेटा है, विश्लेषण है, समीक्षा है, तब इस तरह की बातें होती है। हवा में कोई बात नहीं हो रही है। और जो हमने कहा, जो एक ट्रैक रिकॉर्ड है जीत का आरजेडी के साथ, इकहत्तर सीटें जीते थे ये लोग, तो स्वाभाविक है कि उनको तरफ झुकाव है। प्रशांत किशोर की चुनौती है, इसको भी देख रहा है आरजेडी, उसको भी देख रहा है नीतीश कुमार। वो लोग कहते ही है कि प्रशांत किशोर तो बी टीम है बीजेपी की, बीजेपी के लिए काम कर रही है। तो इस खतरे से भी बचना है आरजेडी को और जनता दल यूनाइटेड को। तो नीतीश कुमार उसको भी देख रहे हैं, लालू यादव उसको भी देख रहे हैं। इसीलिए बात आके अटकती है कि क्या 25 का चुनाव नीतीश कुमार राष्ट्रीय जनता दल के साथ लड़ेंगे, ये मजबूरी है या रणनीति है। तो जो आकलन है हमारा, हो सकता है आपका भी यही आकलन मिलता जुलता हो कि ये एक कॉकटेल है मजबूरी और रणनीति का, जिस पर नीतीश कुमार अमल कर रहे हैं और बहुत जल्द इसको अमली जामा पहना देंगे। आप देखते रहिए Capital TV Bihar. आपका बहुत धन्यवाद, आपका बहुत शुक्रिया।